सभी को प्रणाम, नमस्कार। तो आज हम नए विषय की ओर अग्रसर होने से पहले ये जान ले कि कफ पित्त वात में क्या क्या शेष हमारा रह गया है या कुछ उसमें बाकी है या जो कुछ भी हमारे क्रियाकलाप हैं उसमें क्या नए स्तर पे ऐड हो सकते हैं या उसमें कोई ऐसा कंटेंट है जो हमें जानकारी से अछूता है। तो उस पर हम थोड़ा सा एक निगाह मार लेते हैं और उसको समझने का प्रयास करते हैं कि कैसे कैसे हमारे कफ और पित्त और वात में कौन कौन से कंटेंट घटते बढ़ते हैं। तो कोई सबसे पहले जानता हूँ मैं कि वात जो है किस किस से बनता है, ये आप बताएँ। कोई एक जना बताएँ। सबसे पहले कौन बताएगा? वात कौन कौन से तत्वों से मिलकर बना है?
आकाश तत्व आकाश तत्व और वायु तत्व से।
वेरी गुड वेरी गुड शाबाश। गुड। अच्छा अब बताएँगे कि पित्त का जो है निर्माण कौन कौन से दो तत्वों से होता है?
पित्त का अग्नि और जल से।
अग्नि और जल वेरी गुड वेरी गुड और कफ का निर्माण कैसे होता है?
और पृथ्वी और जल।
पृथ्वी और जल वेरी गुड गुड। तो अब हम शुरू करते हैं इसी को, इसी के क्रम को और आगे बढ़ाते हैं कि ये कैसे कैसे इनका क्रियाकलाप हमारे जीवन में असरदेह है। दोष आदि के विषय में हम चर्चा करेंगे। तो आज हम थोड़ा सा और इसमें एडिशन करने का प्रयास करेंगे। तो क्या एडिशन होने वाला है इसमें? दोष जो हम देखते हैं, कपित्तवात जो हमारे दोष हैं, दो तो वैसे सपोज करो कि हमें कोई ये कहे कि दोष कितने प्रकार के होते हैं, तो कौन बताएगा? कौन बता सकता है दोष कितने प्रकार के होते हैं?
मैं बता देता हूँ, चलिए दो दो प्रकार के दोष होंगे हमारे शरीर में। आप कहोगे हमने तो पढ़े तीन, दो कैसे हुए? तो हमने दो प्रकार के दोष भी पढ़े थे। ये शुरुआत में हमने दो प्रकार के दोष पढ़े थे, एक शारीरिक दोष, एक मानसिक दोष, राइट? तो शारीरिक दोष की जब हम चर्चा करते हैं तो कफ, पित्त और वात मुख्य तीन दोष पाए जाते हैं। और और आज हम जो है इसमें एक और आ, इसके अंदर जो धातुओं का भी एडिशन कुछ करेंगे, सात धातुएँ हैं। तो अभी हमने चर्चा की थी दोष कितने प्रकार के होते हैं, तो तीन बोलने वाले के आंसर गलत है, दो बोलने वाले के ठीक है। तो शारीरिक और मानसिक दो तरह के, है ना, वात पित्त कफ। अच्छा, और मानसिक दोष कितने होते हैं? दो मुख्य दोष होते हैं, राज राजसिक और तम, राज और तम, है ना। सात्विक तो दोष नहीं हुआ, तो क्या दोष हुआ? रज और तम। ये दोष जो दो मुख्य हैं हमारे मानसिक दोष है। सत तो होता नहीं है, सत तो दोष है नहीं, तो कौन कौन सा हुआ? रज और तम। तमो गुण यानी तामसिक गुण शरीर में बढ़ गए, राजसिक गुण यानी पित्त वाले गुण बढ़ गए तो भी राजसिक गुण है, और कफ वाले गुण बढ़े तो वो सात्विक गुण है, राइट। तो इस तरह से हम क्रियाकलाप को देखते हैं शरीर के अंदर, दोषों की विकृति को देखते हैं शरीर के अंदर और उसकी लक्षणों को भी देखते हैं और थोड़ा सा इसमें विस्तार देखते हैं। तो अब हम ये देखते हैं कि हम आज अब आपसे एक चर्चा और इसमें एडिशन करके देखेंगे, क्योंकि मुझे तो बड़ा बिल्कुल गोलमोल लग रहा है, कोई बोल ही नहीं पा रहा है, तो लगता है कि पहले इसको ही आगे बढ़ाने का क्रम करना पड़ेगा, यानी आगे आगे पाठ पीछे पीछे सपाट, वो वाली बात हो गई है तो, है। आगे आगे पाठ पीछे पीछे सपाट, आगे बढ़ते जा रहे, पीछे वाला गायब हो गया, तो फिर आगे का हम कैसे कर पाएंगे? तो हमें दोषों को देखना है और धातुओं के बारे में भी चर्चा करनी होगी, और उसके बाद में मल, हमारे जो मल होते हैं, मल तीन प्रकार के मल, इसकी भी चर्चा करनी होगी, और उसके बाद में वृद्धि और क्षय, दोष जो होते हैं इसकी वृद्धि और क्षय।
तो वृद्धि से कौन से रोग होंगे? आज हम थोड़ा सा रोगों को भी आज एडिशन कर देते हैं, इसमें फिजियोलॉजी भी ऐड कर देते हैं, राइट? तो फिजियोलॉजी को हम देखते हैं साथ में, है ना, कब पित्तवात के साथ में फिजियोलॉजी को ऐड कर लेते हैं, ताकि हमारा ये भी नहीं होगा कि हम पुराने वाले में ही अटके पड़े हैं और नया भी साथ हो जाएगा। फिजियोलॉजी को अलग से लेना पड़ता है ना हमको, तो अलग से ना लेकर के इसके साथ ही अपन जोड़ के उसको देखने का प्रयास करेंगे, राइट? तो इसको हम समझते हैं फिजियोलॉजी के साथ में कब पित्तवात को जानने का प्रयास करेंगे। तो आयुर्वेदिक फिजियोलॉजी अलग चीज है और जो आजकल जो फिजियोलॉजी देखते हैं आधुनिक विज्ञान की, ये अलग है। एमबीबीएस में ये फिजियोलॉजी थोड़ी डिफेक्ट अलग है। तो हम क्या देखेंगे? वृद्धि, क्षय और इसके लक्षण देखेंगे और ओज का भी वर्णन देखेंगे। ओज क्या है? ओज से ही तो हमारी इम्यूनिटी बनती है ना, और हमारे जीवन का जो मुख्य उद्देश्य क्या है? इम्यूनिटी, राइट? इम्यूनिटी बढ़ेगी, अच्छी रहेगी इम्यूनिटी, तो हमारे जो दोष हैं या हमारे रोग हैं हमारे शरीर में नहीं आएंगे। स्वाभाविक रूप से हमारी इम्यूनिटी अच्छी रहेगी तो हमारे शरीर में रोग दोष बिल्कुल नहीं आएंगे। रोग आएंगे तो हमारी इम्यूनिटी उसको लड़के भगा देगी। फिर चाहे वो कोरोना हो, चाहे टीबी हो, चाहे कैंसर हो, हमारी इम्यूनिटी अच्छी है तो रोग दोष सब भाग जाते हैं, राइट? तो अब हम चर्चा करते हैं इसकी विषय में। तो दोष को अभी हमने देखा, शारीरिक दोष हमें जो एक मानसिक दोष हमें देखने को मिलते हैं दो प्रकार से। तो शारीरिक और मानसिक दो प्रकार के दोष हो गए। शारीरिक में देखें तो कफ, पित्त और वात तीन दोष हुए, और मानसिक में देखें तो रज और तम। नया जुड़ गया क्या कुछ? <laughs> अभी तक ये था नहीं शायद है। तो रज और तम जो है गुण, इसमें आ, इसको गुण नहीं, इसको दोष बोलते हैं इसको। गुण तो केवल कफ वाला होता है, कफ प्रकृति का व्यक्ति, उसमें गुण हो जाता है क्योंकि वो क्षमाशीलता रहती है। इसमें तो एग्रेशन रहता है, क्षमा करता ही नहीं आदमी, क्षमा करना आता ही नहीं पित्त वाले को और वात वाले को, राइट? तो इसको आगे और बढ़ाते हैं और समझने का प्रयास करते हैं कि दोष कितने प्रकार के हैं, ये हमने देखा। तो दो दोष, दो दोष शारीरिक और मानसिक। शारीरिक में वात पित्त कफ और मानसिक रज और तम, ठीक है।
अब ये देखते हैं कि अविकृत यानी प्राकृतिक लक्षण देखते हैं। अविकृत यानी जिसमें कोई विकृति नहीं है और जो प्रकृति यानी भगवान की तरफ़ से आए हुए हमको जो लक्षण मिलते हैं हमारे शरीर के अंदर अलग अलग कफ, पित्त और वात में, वो देखेंगे। फिर उसके बाद में दूषित हुए वो दोष देखेंगे, फिर उससे जो बनने वाले रोग हैं उस पर चर्चा करेंगे। तो दोनों चीज़ें क्लियर हो जाएँगी फिजियोलॉजी के साथ में, ये भी एनाटॉमिकल और ये वाला भाग भी क्लियर हो जाएगा, राइट। तो प्राकृतिक अवस्था के लक्षण क्या है? तो शारीरिक दोष में वात पित्त कफ देखा हमने, और अविकृत वात के लक्षण की चर्चा करते हैं तो क्या कहलाएँगे? उत्साह, है ना। तो आप देखो कफ और पित्त के लक्षणों की हम चर्चा कर रहे हैं, जिसमें पहला उत्साह देखते हैं वात के दृष्टिकोण से, राइट। तो वात में क्या है? उत्साह। वायु बढ़ गई शरीर में तो हमारे शरीर में उत्साह जल्दी होता है, किसी भी काम के लिए उत्साह जल्दी आता है, राइट। तो ये वात बढ़ने के लक्षण है। वात बढ़ गए तो उत्साह, एग्रेशन बढ़ेगा, राइट। तो ये उत्साह, किसी काम के लिए उत्साह यदि आपको आएगा तो ये वात बढ़ने से आएगा। तो ऐसा कुछ लक्षण देखेंगे तो ये प्राकृतिक लक्षण है हमारा वात का, है ना। तो वात हमारे शरीर में क्या क्या कार्य करता है? वैसे हमने देखा था ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है, एक चीजों को कफ पित्त और को एक दूसरे जगह से स्थानांतरित करके ले जाने का ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है, है ना। तो अभी हमने क्या किया, इसको विकृति को समझने का प्रयास करें तो यहाँ विकृत माने अविकृत, सॉरी विकृत नहीं अविकृत। तो वात का कार्य क्या है हमारे शरीर में? उत्साहवर्धन, उत्साह को बढ़ाना, यानी जल्दी जल्दी जोश लाना, जल्दी जल्दी कार्य करने की क्षमता पैदा करना। और क्या करना? उच्छ्वास, उच्छ्वास, उच्छ्वास यानी सांस की जो प्रकृति है अंदर को लेना है ना, ये उच्छ्वास कहलाता है। हम योग के अंदर इसको आप लोगों ने देखा होगा, पढ़ा होगा। तो उच्छ्वास जो है, सांस को अंदर लेना, इससे हमारे शरीर में ऑक्सीजन की वृद्धि होगी और ये कार्य भी वायु का है, यानी वात का है। यानी इसमें उच्छ्वास, यानी आपके सांस में कोई विकृति है या इससे संबंधित कोई रोग है तो ये भी वात के अधीनस्थ आएगा। आप पे उत्साहवर्धन नहीं होता है किसी काम के लिए तो ये भी वात के दोष में ही आ जाएगा, राइट। तो ऐसे इसको, इनको दोष के हिसाब से इसकी व्याधि समझ के हमें चलना चाहिए। इसके बाद में हम देखते हैं आ, वेग वृद्धि, वेग वृत्ति। वेग वृत्ति क्या होती है? हमारे शरीर में तेरह प्रकार के, महर्षि वाग्भट ने अष्टांग हृदय में तेरह प्रकार के वेग बताए हैं। अधारणीय वेग और धारणीय वेग दो प्रकार के बताए हैं और वैसे इसको कुल मिला के तेरह वेग बताए हैं जो अधारणीय वेग हैं, जिनको कभी धारण नहीं करना चाहिए। अधारणीय वेग कौन से हो गए? जैसे चींक आना। कुछ लोग क्या करते हैं, चींक आती है ना, अच्छी, और वो रुमाल को यहाँ लगा देते हैं, अच्छी दबा के। ये वेग को रोकना नहीं है। आप यदि छींक आ रही है तो आप साइड में मुंह करके हाथ ऐसे लगा के कर लो, लेकिन ऐसे लगा के तो कभी नहीं करना। ये वेग को रोकने वाली बात ही है ना। तो वेग को रोकेंगे तो इससे बीमारियां आएंगी। कौन कौन सी बीमारियां आएंगी? ये वेग को जब हम अधारणीय और धारणीय वेग को हम पढ़ेंगे, ये कौन सी बीमारियां किस वेग को रोकने से आएगी, ये आपको बताया जाएगा उसके अंदर, राइट। तो उसके अंदर हम जानने का प्रयास करेंगे। तो ये वेग और क्या हो सकते हैं? मल मूत्र का आना, सुसु पोटी जाना, है ना, मासिक धर्म का आना। अभी चलो, अभी तो क्या है कि शादी है घर में और मेरा टाइम आने वाला है, चलो गोली खा लेते हैं, टाइम को आगे बढ़ा दो। ये आजकल बहुएं करती हैं, ये बहुत खतरनाक है। ये जो हमारे घर में बहू बेटी जो करती है, बहुत खतरनाक केस है ये। इससे बहुत बड़ी भारी आगे उनको बीमारियां झेलनी पड़ सकती हैं। ये वेग है, ये एक प्रकार का, इसको रोकोगे तो ये आपके अपान वायु को खराब कर देगा, है ना। तो ये अधारणीय वेग है, इसको धारण नहीं करना, रोकना नहीं, समय के हिसाब से आ गया उसको आने देना। आपको पूजा नहीं करनी मत करो, दूसरे लोग तो है ना, वो कर लेंगे। उसमें कोई ईश्वर एक दिन में दो दिन में नाराज नहीं होता है कि भाई ये, उसको भी पता है कि ये सब जो दिया है तो मैंने ही है ना, <laughs> ईश्वर ने ही तो दिया है जो कुछ है, अच्छा बुरा है, है ना। तो इसको अच्छा और बुरा हम मानते हैं, ईश्वर की नजर में तो सब समान है, उसके सब हम बच्चे हैं, सब समान है, उसमें कोई विकृति नहीं दिखती है, है ना। जैसे हम चाय बनाते हैं हमारे घर में तो चाय में हम दो कप चाय बनाते हैं, हम उस चाय को पी रहे होते हैं तो उसमें हमें कोई दोष नहीं दिखता है, वो चाय हमारे लिए बहुत अच्छी होती है, क्योंकि हमने बनाई है ना, हमने सब्ज़ी बनाई तो हमने बनाई है है ना? चाहे वो चाहे सब्ज़ी जली हुई हो, चाहे उसमें मिर्ची तेज हो, चाहे नमक तेज हो, लेकिन वो दिखता है क्योंकि हमने बनाया ना, हमारा, जैसे हमारा बच्चा है तो हमारा लिए बहुत बढ़िया हो, चाहे कुछ भी करे, बढ़िया है है ना? तो हमारी चीज़ जो है, हमारी कृति वो अच्छी है, दूसरे की कृति में दोष ढूँढने वाले बहुत मिलेंगे, स्वतः कृति ढूँढने वाले, कृति दोष जो है ढूँढने वाले कम मिलते, अपनी कृति में दोष नहीं निकाले जाते, राइट? तो ऐसे ही ईश्वर को अपनी कृति में कोई दोष नहीं दिखता। वो कहता है कि मैंने तो अपने आ, अपने हिसाब से इसको बहुत अच्छा बनाया है है ना? तो उसमें उसको कोई दोष नहीं दिखता। आप मन की बात है ये, मानो ना मानो, लेकिन ये वेग जो है स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से रोकना ठीक नहीं है। कोई आ गया इष्ट मित्र, आजा चलो ठीक है, अब इसके लिए चाय बनानी पड़ेगी और मेरे को तो सुसु आ रही है बहुत देर से, है ना? ये हम सोच के, या कोई गेस्ट आ गया इसके लिए खाना बनाना पड़ेगा, मुझे तो पोटी जाना था, फ्रेश होने जाना था, सुबह वो भी उठे ही हैं, है ना? तो पहले उनको समझा दो, भैया ऐसा है आप आ गए हो, गलत टाइम पर आ गए हो, तो आपको मानना पड़ेगा ये हमारी निवृत्ति का समय है, सीधी बात ये है। तो हम पहले पहले निवृत्त हो जाते हैं, हमारे कार्यों से हम फ्री हो जाते हैं, इतने आप भी राजो, स्वागत है आपका, आप अतिथि हो, आपके लिए सभी चीजें मुहैया कराई जाएँगी, आपकी चाय पानी सेवा एवा करेंगे, जो भी मिठाई उठाई जो भी है करेंगे, लेकिन समय के हिसाब से करेंगे, थोड़ा आपको इंतजार करना पड़ेगा, प्लीज सॉरी, बैठिए। तो ये आपको ये चीजों को ध्यान रखना पड़ेगा। अधारणीय वेग यानी धारणीय वेग, वेगों को कभी नहीं रोकना, नहीं तो ये बीमारियाँ आपको खतरनाक होने वाली है, इसका कोई इलाज भी नहीं है, बहुत खतरनाक है। तो ये वेग प्रवृत्ति सब वात की प्रवृत्ति, वात की विकृति के हिसाब से होती है, लेकिन अभी अपन अविकृति यानी वेग प्रवृत्ति भी इसी का हिस्सा है, वात का हिस्सा है, हमारे शरीर में कफ पित्त वात का हिस्सा है। और इंद्रियों का विषय ग्रहण ये भी किसमें आता है? इसी में आता है। अभी कोरोना काल निकला होगा कईयों को, इधर का बाजार बंद हो गया, सुनना कम सुनाई दे रहा है, है ना? कोरोना निकला, किसी को खुशबू ही नहीं आती, एक नाक में से दूसरी नाक में से पता नहीं पड़ रहा है, है ना? किसी को एक एक बाजार से कम दिखाई दे रहा है, दूसरा वाला बाजार कम से बड़े बराबर काम कर रहा है।
है ना? तो ये सब जो विकृति आई है ना, किसी को गले में तकलीफ़ चल रही है, गले में बार बार कुछ चुपने किसी चुपता सा नज़र आता है, ये कोरोना के बाद में जो हुआ है, ये क्या है? वेग वृत्ति का ही हिस्सा है, राइट? तो ये इसको हमें वेग वृत्ति नहीं मतलब इसको उससे ही इंद्रिय वृत्ति है, इंद्रियों की जो समस्या है उसके अंदर ये जुड़ गई है, जिसमें वात विकृति ही आती है। तो इंद्रिय भी, इंद्रियों का हमारे जितनी भी इंद्रियाँ है, इसके ऊपर वात का ज़्यादा प्रभाव है। एक क्या इंद्रिय है, हमारी स्किन भी इंद्रिय है ना, इसको अपन टच करते हैं, इससे हमें फीलिंग होती है, ये भी इंद्रिय है, ये ब्रेन को बताती है, देखो किचन में जाएँगे भगोनी गर्म है, है? जैसे अभी मैं पानी का ये बोतल गरम गरम लेके आया हूँ, पकड़ लूँगा गलत जगह से तो बहुत भयंकर गर्म है, चल जाएगा मेरा हाथ, है ना? तो ये जो क्या है, ये हमारी ये इंद्रिय है, हमको बताती है, स्पर्श से हमें बताती है कि ठंडा है या ये गर्म है। तो ये भी एक प्रकार की इंद्रिय है। तो इसमें इसमें भी जो दोष पैदा होते हैं, क्या दोष होते हैं इसके अंदर, कि फोड़ा फिंसी हो गया, स्किन डिज़ीज़ हो गई, है ना, ये सब जो है वात की श्रेणी में आ जाते हैं। या इसमें रशेस ब्लैक हेड्स पड़ गए तो वो भी वात की श्रेणी में आते हैं, वात की वजह से ये दिक्कतें हो रही है। या फिर ये होता है कि जैसे कई बार स्किन फट रही है, यहाँ से उंगलियाँ फट रही है, होठ फट रहे हैं, तो ये भी उसी की श्रेणी में आ जाते हैं, राइट। तो वात को हम ये समझो कि नर्वस सिस्टम से कोऑर्डिनेट भी कर सकते हैं आज के आधुनिक विज्ञान से, है ना। कफ पित्त वात को हम देखें तो हमारा जो नर्वस सिस्टम है इससे कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। यानी जैसे अभी मच्छर बैठा है हमारी स्किन पे यहाँ पे, तो हमारा हाथ वहीं जाता है फटाक से। तो ये जो जाने की जो प्रक्रिया है ना, रोटरी और ये मोटरी सिस्टम, ये जो हाथ वहाँ जा रहा है, ये भी वात की वजह से ही जा रहा है। यदि वात हमारा खराब हुआ तो ये ब्रेन के अंदर सिग्नल प्रोसेस भी नहीं जाएगा, है ना। तो उसकी वजह से ही उसमें कहीं ना कहीं इसका योगदान ज़रूर है। तो इसलिए मानसिक व्याधियाँ जितनी भी होती हैं ये सभी वात से प्रकट होती है, मैंने आपको ये बता चुका हूँ। वात की खराबी से ही होती है, या वात की अच्छाई से ही सारे सिस्टम आपके चल रहे हैं। तो इसको नर्वस सिस्टम से हम कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। तो ये नर्वस सिस्टम आपके क्या कर रहा है, आंतों में खाना भी पचाने का काम कर रहा है, है ना। पाँच प्रकार के वात है ना आपके, तो पाँच प्रकार के वायु में अलग अलग के सबके अपने अपने स्थान है, ये सब आप योग में पढ़ चुके हो, करते भी हो उसको, आप आजमाते भी हो, रोज अभ्यास भी करते हो। ये जो क्रम है ये सारा उसी से जुड़ा हुआ है, राइट। तो ये सब क्या है, वात के अप्राकृतिक लक्षण हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट था मैटर। अब आपको पता नहीं क्या छूट गया था तो वो पूरा हो गया होगा लगता है, राइट। तो ये अविकृत वात की जो लक्षण है, इनमें हमने क्या क्या देखा आज? ये हमने सारी चीजें देखी, उत्साह देखा, उच्छ्वास देखा, और उसके बाद में निश्वास देखा, सांस को बाहर निकालना निकालना, उत्साह है ना। तो ज्यादा उत्साही होते हैं, आप देखो कुछ लोग होते हैं इतने ज्यादा उत्साही होते हैं कि किसी ने बोला ऐसा है जो आज शेयर मार्केट में ये वाला शेयर चढ़ने वाला है, तब एक काम करो अभी पाँच लाख रुपए लगा दो, कल ही मिल जाएँगे दस लाख, वो लगा देंगे लोग। ये बात प्रकृति वालों के लक्षण है, और वो डूबते भी जल्दी है, है ना। तो ये इस टाइप की उत्साही, जो अति उत्साही लोग हैं ना, बिना दिमाग से सोचे समझे वो सब जो करते हैं विचारे, ये सब अति उत्साही जितने भी है। वात जब बढ़ता है तो अति उत्साह लाता है, और कम हो जाएगा तो उत्साह में कमी देखने को मिलती है। आदमी में उत्साह ही नहीं होता है, बिल्कुल निरीह पड़ा रहता है बेड के ऊपर, अब क्या है वो हो गया, जीवन का क्षरण हो गया, ऐसा कुछ बात चलती रहती है उसके दिमाग में, तो उत्साह खत्म हो जाता है, है ना। तो ये भी बात से है। अब इसके आगे बढ़ते हैं हम और देखते हैं तो इसमें और क्या नया लगेगा जो मैं आपको बताता जाऊंगा। अब अपन देखते हैं प्राकृतिक पित्त के लक्षण, है ना। प्राकृतिक पित्त, अभी प्राकृतिक वात के लक्षण देखे थे, अब प्राकृतिक पित्त के लक्षण देखेंगे। प्राकृतिक पित्त मतलब क्या, नाम वही है, प्राकृतिक है ना, प्रकृति की तरफ से दिया हुआ पित्त है ना। तो उसमें क्या क्या होना चाहिए, यदि सम अवस्था में है वो तो फिर अपन देखेंगे बाद में विषम अवस्था में बढ़ गया है तो क्या तकलीफ, घट गया है तो क्या तकलीफ, ये इस पर भी हम चर्चा करेंगे, चिंता मत करिए। आज थोड़ा सा इसको और बाकी जो नहीं रह गया है वो भी उस पर ऐड करने का काम करेंगे।
तो आधुनिक विज्ञान में इसको किससे देखेंगे? हार्मोनिकल सिस्टम से या डाइजेस्टिव सिस्टम से इसको जोड़कर देखते हैं। राइट पित्त क्या है? डाइजेस्टिव सिस्टम है हमारा। येलो कलर का जितना भी है ये जो क्या बोलते हैं इसको, बॉडी के अंदर बाइल जूसेस वगैरह ये येलो है। पॉटी का कलर आपका येलो होना, यूरिन का कलर येलो होना, ये सब पित्त वृद्धि के लक्षण है। जब ज़्यादा आपको येलोनेस ज़्यादा दिखेगी तो यानी शरीर में पित्त ज़्यादा बढ़ गया है, ऐसा समझ लेना। तो पित्त को कम करने का इलाज करना होगा, है ना? जैसे किसी को जॉइंडिस हो गया है तो मतलब क्या है, शरीर में पित्त बढ़ गया है तो पित्त को कम कर दो जॉइंडिस ठीक हो जाएगा, बस। तो पित्त को कम करने के इलाज करने, ऐसे करके हम बीमारियों को इजीली कंट्रोल कर सकते हैं। वेरी सिंपल और उसमें लीवर क्या कर रहा है और वो क्या कर रहा है, किडनी क्या कर रहा है, उससे अपने को क्या, अपने को तो अपने सिस्टम को ठीक कर देना है राइट तो उन चीजों को समाधान में लाना है जिनका जो घट गया या बढ़ गया, राइट ऐसे समझना है उसको। तो पाचन का कार्य करता है ये पित्त, है ना? और क्या करता है? मेधा, बुद्धि से रिलेटेड, है ना? और क्या करेगा ये? बुद्धि का भी काम करेगा, मेधा का काम करेगा, और क्या करेगा? अस्थूलता, यानी जो मोटे लोग होते हैं, स्थूलता यानी मोटापन, और अस्थूलता का मतलब स्लिम, आदमी को स्लिम रखने का काम करता है। ये पित्त खराब हो जाएगा तो ये स्लिमनेस बॉडी की निकल जाएगी। यदि यही पित्त ज्यादा बढ़ गया शरीर में तो क्या कर रहा है ये आपके शरीर में स्लिम स्लिमता जो है इसको खत्म कर देगा। अब सुकुमारिता, यहाँ शास्त्रों में लिखा हुआ है कि भाई सुकुमारिता, सुकुमारिता का मतलब स्किन में चमक आना, स्किन को अच्छा देखना। जैसे यंग आदमी होता है स्किन में अच्छा चमक रहा होता है उसका चेहरा वेरा, है ना, गोरा दिखता है, मतलब अच्छा खासा, है ना। बाकी जो उम्र के साथ साथ आदमी ढलता चला जाता है, वो स्किन में झुर्रियाँ आ जाती हैं, वो उतनी चमक थोड़ी रहती चेहरे पे जो 25 साल का, 26 साल का, 20 साल का लड़का है, है ना। तो ये सब चीजें उम्र के हिसाब से है ना। तो उस समय वो पित्त की अवस्था है और वो वृद्धावस्था जो वात की अवस्था है, तो वात की अवस्था में वात बढ़ेगा तो वात से रिलेटेड शरीर की स्थिति दिखेगी, और पित्त के समय पित्त की जैसी दिखेगी।
तो ये चीज़ हमें समझ नहीं रहेंगी।
ਸਰ ਸਰ ਪਿੱਤ ਵੱਧ ਗਈ ਤਾਂ ਸਲਿਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ?
हाँ जी?
ਪਿੱਤ ਵੱਧ ਜਾਵੇ ਤਾਂ?
हाँ। पित्त कम हो जाएगा ना तो स्लिमनेस नहीं रहेगी, वो सेंट्रल ओबेसिटी और मोटापा ये बढ़ने लग जाता है। जब खाना ठीक से नहीं पचता है ना तो एनर्जी में कन्वर्ट नहीं होता वो, एनर्जी में कन्वर्ट नहीं होता तो मोटापा आ जाता है
ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ।
है ना? तो ये पित्त कम हो गया मतलब ये जो खाना पचाने वाला जो पित्त है ना, वो कम हुआ। कम हो गया तो ये हो गया, बढ़ गया तो बढ़ गया तो आपके शरीर में जलन, तकलीफ़, ये सारी बीमारियाँ पैदा कर देगा, राइट?
ਓਕੇ।
सम रहे तो आप एकदम स्लिम रहोगे। सेठ जी की जैसी वो कहते हैं ना, पहले तो गाना भी बनाया था, ये तो कौन सा, ये तो मटके का है पेट, मटका फोड़ा करेंगे हम तुम दोनों रहेंगे, ऐसा कोई पिक्चर में भी आया तो ये वो जो मोटा पेट जो होता है ना, ऐसे आदमी दिखाते हैं कॉमेडी, तो तोंद वाले सेठ जी बन जाए। तो जब ये पित्त हमारे शरीर में कम हो जाता है, यानी हमारे डाइजेशन की क्षमता जो है हमारे शरीर में कम हो जाती है, तब ये होता है। जब पित्त बढ़ जाता है तो उल्टी आना है, आदमी चिल्ला रहा था ओ आ उई की आवाजें निकालता रहता है है ना, उल्टी के मन करता है, है ना, ये सब बढ़ गए, बढ़ गया तो ये सब समस्याएँ हुई। तो ऐसे समझना है इसको। तो ये अस्थूलता भी करता है, यानी शरीर में मोटापे को कम करता है, भारीपन को कंट्रोल में रखता है, अस्थूलता करता है। तो सुकुमारिता और दर्शन, यानी दर्शन मतलब दर्शन यानी अच्छा दिखना, मतलब अच्छा दिखना, चेहरे में चमक दिखना। तो ये पित्त की अवस्था में दिखता है ना आदमी, जैसे जवान होता है लड़का लड़की, तो उसके चेहरे में अच्छी रौनक वौनक सी रहती है ना, उम्र के साथ साथ वो सब धीरे धीरे घटती चली जाती है। तो ये सब जो है वो वो सारे पित्त के ही लक्षण है, राइट। तो इसको हमको ऐसे समझना है। और क्या है, श्रम शक्ति का और दर्शन यानी कांति दर्शन का भी इसमें एक वो बताया गया है। तो आ, त्वचा के अंदर कांति यानी चमक जो है उसमें कमी आ जाती है, स्किन में स्निग्धता कम हो जाती है, उसमें हार्डनेस होती है, फटने लगती है, टिश्यूज हार्डने होने लग जाते हैं, बाल सफेद होने लग जाते हैं, है ना। ये पित्त बढ़ जाए तो भी बाल झड़ने लग जाते हैं, पित्त कम हो जाए तो बाल सफेद भी होने लग जाते हैं, है ना। तो ये सब चीजें एक जुड़ी हुई हैं।
अब आगे बढ़ते हैं इसको और देखते हैं। तो यही चीजें फिजियोलॉजी में काउंट हो जाती हैं, कौन सी बीमारियाँ इससे कौन सी जुड़ी हुई हैं, ये सब आ जाती है तो फिजियोलॉजी में आ जाता है, राइट। कि अब ये चीज घट गई, ये चीज बढ़ गई है, तो क्या होगा, वो फिजियोलॉजी का एक हिस्सा मात्र बन के रह जाएगा। कौन चीज बढ़ गया है, हमने तो बढ़ाया नहीं ना, वो तो बढ़ गया है, नेचुरली बढ़ा है ना, तो ये सब फिजियोलॉजी का हिस्सा हो जाता है। हमारे यहाँ पे अचानक से सर्दी हो गई, तो पहले बड़ा मजा आ रहा था घूमने फिरने में, अब सजा, पहले मजा फिर सजा। तो सजा कैसे, गर्म पानी करो पियो, और कोई कुछ मिलेगा नहीं खाने पीने को। तो पहले मजा फिर सजा, तब सजा पाओ, गर्म पानी पियो। तब आगे का चर्चा करते हैं हम, यानी अविकृत कफ के लक्षणों के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। अविकृत कफ के बारे में देखते हैं, प्राकृतिक कफ बोल सकते हैं दूसरे शब्दों में, है ना। तो क्या दृढ़ता है ना, और क्या दूसरा गुण क्या है इसमें, प्राकृतिकता, प्राकृतिक लक्षण इसके क्या होंगे, दृढ़ता है, स्निग्धता है, चिकनाई रहती है, वो स्निग्ध रहता है चेहरे में। और क्या रहता है, सहनशीलता, ये तो आपको पता ही है कफ वाले व्यक्ति को ये सब रहता है। दृढ़ता यानी आत्मविश्वास से भरपूर होता है, वो जो फैसला करता है वो बदलता नहीं है उसका। हाँ, वो कॉन्फिडेंटली जो एक बार कर दिया, पहले तो फैसला लेने में बहुत देर लगती है उसको, है ना, यहाँ वहाँ पूरे अच्छे से देख दाख करके फैसले लेता है, एकदम लेता नहीं ना वो। ट्यूबलाइट है उसका स्वभाव, ट्यूबलाइट एकदम लपक झपक दो चार बार ट्रायल करके और फिर जलती है, एकदम जलती नहीं है ना। <laughs> तो वो ट्यूबलाइट के जैसा स्वभाव, धीरे धीरे आराम से लपक झपक करके फिर जलती है।
तो ये जो है उसमें दृढ़ता ज़्यादा है, यानी किसी भी निश्चय, दृढ़ निश्चयता ज़्यादा है। तो ये स्वभाव में उसके है ना, ये प्राकृतिक लक्षण है उसका। स्निग्धता, स्किन में बहुत ज़्यादा वो ऑयली ऑयली जो है ना, ऑयली आता है स्किन में, बहुत ज़्यादा ऑयल आता है, बार बार जाके मुँह धो के आना पड़ता है है ना, एकदम से कफ के कारण वो स्निग्धता ज़्यादा है। तो ये अपन ने अभी देख, ये तो आपको पता ही। सहनशीलता, सहनशीलता आपको पता ही है कि भाई उसको कुछ ज्यादा बोल भी दो तो हँसी मजाक में टाल देता है, लेकिन वो हाल दिल पे नहीं लेता, मतलब बुरा नहीं मानता किसी चीज का इतनी जल्दी। लेकिन अब वो आप जरूरत से ज्यादा उसके साथ में कुछ करते रहोगे तो फिर भी वो भी इसकी क्षमता है, लेकिन बिगड़ने के बाद में वो गाड़ी जो है वापस से सुधरती नहीं है, परमानेंटली बिगड़ जाती है कफ वाले के साथ में, कफ प्रकृति वालों के साथ में ये है। तो उसका स्वाभाविक दृष्टिकोण उसका ये है। तो सहनशीलता तो है उसमें, लेकिन एक लिमिटेशन तक है, लिमिट पार करने के बाद में वो हमेशा के लिए समाप्त हो जाती है। संधियों को मजबूत करना, यानी संधियों में मजबूती उसके आप देखोगे, हाँ हमने बताया था कफ का कार्य क्या है, शरीर को जोड़े रखना। तो संधियों में मजबूती कैसे रहेगी, ये जो जोड़ है इसके अंदर जो इतना कफ है ये भी तो काफी है पूरा, गिरीश चिकनाई है ना, ये सब क्या है, ये सब वही कफ है। इसको हम अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, साइनोवियल फ्लूइड। ये सब कहाँ पैदा होता है, यहाँ रीढ़ की हड्डी में। रीढ़ की हड्डी से अलग अलग नसों में से, हाथ में से, पैर में से, सब तरफ लीवर में, सब तरफ वहाँ से निकल निकल के जाता है, उनको नरिशमेंट देता है हर एक अंग को, और फिर उसका संचालन होता है। तो ये संधियाँ जो है जितनी भी सब उसी से चलती है, ये सब काफी है, राइट। तो उसको हम अंग्रेजी में साइनोवियल फ्लूइड बोलो, कुछ भी बोलो, जो भी नाम देना देते रहो। तो ये सारी चीजें इससे जुड़ी हुई है। क्षमा, तो क्षमाशील होता है, ये तो आपको पता है कि वो कफ वाला जो प्रकृति बहुत ज्यादा इतना गुस्सेला नहीं होता है, क्षमा करता रहता है हर बार। तो ये दृढ़ता लाता है, स्निग्ध लाता है, सहनशील बनाता है, संधियों को मजबूत करता है, जोड़ों को मजबूत बना के रखता है, उनको खराब नहीं होने देता है ना। और क्षमा यानी अच्छे गुण, सात्विक गुण वाला व्यक्तित्व है, है ना। तो जितने भी अच्छे गुण जिसको बोलते हैं, सात्विक गुण बोलते हैं, वो सब के सब इसमें कफ के प्राकृतिक लक्षणों में काउंट हो जाते हैं।
अब हमें एक और चीज देखना है। अभी हमने देखा अविकृत यानी प्राकृत लक्षण, जो प्रकृति से हमें हम माँ के द्वारा माँ के पेट से मिले रहते हैं, वो लक्षण थे हमारे अभी तक। यानी एक स्वस्थ व्यक्ति के जो लक्षण होते हैं वो सारे उसमें हमने देखे, राइट। अब देखिए इसमें विकृत लक्षण, जो जब कफ विकृत हो जाएगा या वात विकृत हो जाएगा तो कैसे कौन सी बीमारियाँ आएँगी, है ना, या उससे जुड़ी हुई जो क्या क्या समस्याएँ आने वाली है। जैसे वात को पहले देखेंगे, फिर पित्त को, फिर कफ को। यानी वात बढ़ जाएगा तो क्या होगा और कम हो जाएगा तो क्या होगा, ये देखने का प्रयास करते हैं, कौन सी बीमारी आ सकती है, राइट। इसको हम समझने का प्रयास, यानी वात की विकृति के लक्षण। तो विकृति दो प्रकार की होती है, आप नोट कर सकते हैं। विकृति कितने प्रकार की है? दो प्रकार की। एक क्षयजन, किसी चीज का क्षय हो जाएगा तो क्षयजन यानी वो कम हो गया शरीर में, और दूसरा जो है बढ़ जाना। एक क्षयजन होता है और दूसरा क्या होता है, वृद्धिजन और क्षयजन। एक में तो वृद्धि हो गई दोष की और क्षय हो गया, कम हो गया, तो वृद्धिजन क्षयजन दो। अब हम करते हैं इसके लक्षणों के बारे में, कि वात के बारे में देखते हैं कि इसके वृद्धिजन लक्षण में क्या आएगा और क्षयजन लक्षण में क्या समस्या होंगी। यानी वृद्धि हो जाएगी तो क्या और क्षय हो जाएगा तो क्या होगा, ये सब समझने का प्रयास करते हैं, राइट। तो क्या आएगा? कृशता। तो इसका हमको पता है ना, वो इसके तत्र रुक्ष ऐसा है, यानी वो क्या है, रूखापन लाता है शरीर में, ड्राइनेस लाता है, बढ़ जाता है, तो हमको पता ही है, है ना। तो ये सब लक्षण उसके हैं। तत्र रुक्ष है तो यानी रूखापन है, उसमें ड्राइनेस है, स्निग्धता खत्म कर देता है। इस, इसलिए हमारे शरीर में उम्र बढ़ने के भी लक्षण इसी से ही होते हैं। तो अब इसमें क्या क्या होगा? आ, कृशता मतलब कालापन, शरीर का रंग काला हो जाएगा, कफ की कमी हो जाएगी शरीर में तो मतलब वात बढ़ेगा, वात बढ़ेगा तो क्या होगा, शरीर में कालापन आ जाएगा, रंग में कालापन आएगा। मतलब क्या है, हीमोग्लोबिन की थोड़ी शरीर में कम देखने को मिलेगा, हीमोग्लोबिन की भी कमी आ गई है, है ना, तो रक्त की भी शरीर में कमी होने लगती है। तो ये सारी चीजें चीजें इसी से कुछ जुड़ी हुई हैं, कुछ हद तक जुड़ी हुई है।
तो क्योंकि वात बढ़ेगा तो फिर ये सारी चीज़ें ड्राइनेस होगी, स्किन में सूखापन आएगा, कृशता आएगा, उसके बाद में क्या होगा, कालापन भी आएगा और उष्ण कामला, उष्ण कामता यानी गर्मी वाला जो है शरीर में, इसमें इसको एक एक करके समझते थे। तो रूक्षता बढ़ती है तो वात के गुण है है ना? और वृद्धि होगी तो उससे जुड़े हुए बीमारी आएगी। तो शरीर में क्या होगा? सूखापन आएगा, कृशता आएगा, सूखापन आएगा। हमारे टिश्यूज हैं हमारे शरीर के, उम्र से ज़्यादा दिखने लगेंगे, हैं? मान लो कोई वो ऐसी बीमारियाँ हो जाती है ना, वो बचपन में अमिताभ कोई पिक्चर में दिखाया था अमिताभ को, और वो कम उम्र में ही बूढ़ा दिखाई देता और फिर मर भी जाता जल्दी से। तो ऐसा कोई रोग भी दिखाया था। ऐसे रोग जो आते हैं ये सब वात की वृद्धि के कारण आते हैं। तो क्रश है यानी कमज़ोर, पतलापन होना, शरीर का पतला दुबला होना, यानी सूखते जाना, कालापन होते जाना। उष्ण कामता यानी उष्ण कामता यानी गर्मी, उष्ण यानी गर्मी, कामता यानी जला हुआ या सूखने वाला। गर्मी के कारण जो सूख जाता है ना आदमी, देखो उसको पानी नहीं मिले गर्मी के दिनों में, फिर वो आदमी कैसा दिखता है, एकदम मरा मरा सा दिखता है। एक जगह बैठने की इच्छा होती है, घूमने फिरने की, जल पानी की कमी हो जाती है शरीर में, ड्राइनेस आ जाती है, तो फिर क्या होता है, एकदम ऐसा जो है दिखने लगता है, प्यास ज्यादा लगती है। मल अवरोध यानी सारे प्रकार के मलों में अवरोधता देखने को मिलेगी, या चाहे वो पोटी वोटी हो या ऐसी कोई समस्या हो, तो मल के अवरोध जो है देर से समस्याएँ हो जाती हैं, ये सब मल अवरोध हो जाते हैं, रुक जाते हैं, मतलब ब्लॉकेज जो बॉडी में होते हैं वो सारे वो इससे जुड़े हुए होते हैं, ये रुकने लग जाते हैं। रुकेगा क्या? कफ रुकेगा, लेकिन रुकेगा कौन? ये बात जमा देगा, ठंडा है, और कफ भी अपने आप में ठंडा है, तो यानी दोनों पहले ये वात खराब होगा फिर कफ खराब होगा, नहीं ये बढ़ गया तब जाकर के कफ में दिक्कत आई। तो जमने का काम ऑक्सीजन के संपर्क में आने से क्रियाशीलता होगी और वो चीजें वहाँ पर इकट्ठी होने लगी, जमने लगी, सही। ये सारी चीजें हों। ऑक्सीजन है तो ठीक है, लेकिन वो दूसरी गैसेज आएँगी तो उसमें समस्याएँ पैदा होने लगी आधुनिक विज्ञान के हिसाब से। तो हमारा जो है वायु जाएगी शरीर में, ज्यादा गैस बनेगी, तो ये सारी मूत्रा अवरोधा, जैसे किसी को पेशाब की समस्या चल गई है, कोई बीमारी आ गई, पेशाब नहीं आता, इसका मतलब क्या हुआ? ये वात की वृद्धि के लक्षण है शरीर में। पेशाब नहीं आ रहा है तो भी वात की वृद्धि के, मल नहीं आ रहा तो भी वात की वृद्धि के लक्षण है, है ना।
यानी कोई चीज में अवरोध आ गया है, रुकावट आ रही है, तो वो भी वात की वृद्धि के लक्षण है। हाँ, मासिक धर्म का रुकावट आती है, वो समय से बाद में निकल गया है, तब भी मान लो ये वात वृद्धि का लक्षण है, राइट। तो जितनी भी रुकावटें आएँगी वो वात वृद्धि से आएँगी, तो यानी वात को हम कंट्रोल करेंगे तो ये सारी चीजें ठीक हो जाएँगी। यानी ये वृद्धि वाले जो हमने बताया, तो ये वृद्धि जन दोष है। रात को नींद न आना, ये भी वात की वृद्धि के लक्षण है, कमी के नहीं है, वृद्धि के। जब वृद्धि हो जाएगी वात की तो रात को नींद नहीं आती आदमी को, बहुत देर तक नींद नहीं आती, और नींद कई बार तो रात भर ऐसी जागते जागते निकल जाती है, यानी वात की वृद्धि हो गई शरीर में, राइट। ऐसे इसको बीमारी को हम टेले कर सकते हैं। फिर वात को ठीक करने के काम करो तो ये सब चीजें ठीक हो जाती हैं अपने आप। सारी बीमारियाँ एक के बाद एक से जुड़ी हुई हैं सब। तो निद्रा नाश भी इसी का ही भाग है, रात्रि को बिल्कुल नींद नहीं आएगी यदि वात बढ़ गया तो।
वात वात को कैसे ठीक करें?
अब वात को ठीक करना तो आपको बताया हुआ है, मैं तो अभी खाली विकृति और उसके ऊपर चर्चा कर रहा हूँ, वो तो मुझे जानना है आप लोगों से, आपने नोट्स बना के रखे हैं। ये मेरे को लगा था कि शायद ये चीजें छूट गई होंगी, तो मैं उस पर अभी थोड़ा सा क्रियाशीलता बढ़ा रहा हूँ, है ना। तो वात के उल्टे गुण जो होते हैं वो करना शुरू कर दो, उल्टे का वात क्या है, रूखापन है, उसको क्या करो, तेल वेल पिला दो, मालिश वालिश कर डालो शरीर में। तो वात वृद्धि, वात वृद्धि हो रही है, उसमें चिकनाहट पैदा कर दो, जो खुश्की आ रही है तो क्या करते हैं उसमें मॉइस्चर लगाते हैं कि नहीं सर्दी में?
नहीं, नींद नींद ना आए। जैसे रात को नींद नहीं आना इसका।
हाँ, तो सिर में मालिश करो खूब जम के, पैर में मालिश करो, जोड़ों में मालिश करो, आप देखो एक दो दिन तीन दिन में अपने आप नींद आने लग जाएगी।
ओके।
नासी का द्रव्य नाक में डालो, बढ़िया नींद आएगी। ये जितने भी जोड़ है ना, ये जोड़, ये जोड़,
हाँ जी।
ये जोड़, इनमें तेल की जम के मालिश करो, कैसे नींद नहीं आएगी। और नहीं तो कोई भी मीठी चीज खा के सो जाओ, बढ़िया नींद आएगी। खीर खा के सो जाओ, हमारे लिए भी एक कटोरी भेज देना।
<laughs>
ये कटोरी तो मांग रहा हूँ, उससे ज़्यादा थोड़ी बोल रहा हूँ।
एक पतीला भेज देंगे। भर
पतीला भेज मैं डाउनलोड कर लूँगा।
एक पतीला भर के भेज देंगे।
राइट अब अपन चर्चा करेंगे क्षयजन, यानी वात कम हो जाए तो फिर क्या होगा? यानी वात कम होगा तो यानी वात और ये है ना, ऐसे तराजू के दो पलड़े हैं। वात और कफ ऐसे दो तराजू के पलड़े। वात कम हो गया तो कफ बढ़ जाएगा, राइट? नहीं बढ़ता है कोई तराजू में जो चीज़ बढ़ती है वो तो नीचे जाती है ना, ये तो गलती हो गई, ऊपर का चला गया। तो ये कफ को बढ़ जाएगा तो इसका वज़न ज़्यादा हो जाएगा तो नीचे आ जाएगा, तो ये वात तो हल्का हो जाएगा, ऊपर कम हो जाएगा, राइट? और बढ़ेगा तो ऐसे बढ़ जाएगा। ये ऐसे है, इन दोनों का सम रखना ज़रूरी है। इन दोनों में से या तो ये घटेगा या बढ़ेगा। इसलिए समस्या कहाँ आती है, डॉक्टर के पास जाते हैं किडनी का इलाज कराने, वो कहता है मैं तो किडनी का स्पेशलिस्ट हूँ, मैंने किडनी को ठीक कर दिया है, अब हार्ट वाला जाने और हार्ट वाला जाने और हार्ट का डॉक्टर जाने। तो इन दोनों में एक यही समस्या है, हार्ट या किडनी में ऐसे रहे, ये तराजू का खेल है। हार्ट की समस्या आएगी तो किडनी की नहीं आएगी, किडनी की आएगी तो हार्ट की अपने आप ठीक हो जाएगी। मतलब किसी एक को ठीक करोगे तो दूसरा ठीक खराब हो जाएगा। इन दोनों का बैलेंस बॉडी के रहना बड़ा टेढ़ी खीर है। इसलिए जिनको किडनी की समस्या आती है उनको हार्ट की समस्या नहीं होती, और जिनको हार्ट की समस्या होती है उनको किडनी की समस्या नहीं होती, और जिनको दोनों की होती है वो ऐसे अप एंड डाउन चलती है कि कभी किसकी बढ़ गई, किसकी घट गई, किसकी बढ़ गई, ऐसे ऐसे चलता रहता है। तो आपने किडनी का इलाज करने के लिए कोई गोली ली है तो हार्ट की दो चार पांच साल बाद में पक्का है आएगी ही। बीपी की दवाई जो है वो किडनी से जुड़ी हुई है, है ना, और हार्ट से जुड़ी हुई है। तब हार्ट को अब ये किडनी के ऊपर इसका लोड पड़ेगा तो वो डाउन होने लगेगी, यानी किडनी की समस्या बढ़ जाएगी तो हार्ट की समस्या घट जाएगी, और हार्ट की घट जाएगी तो किडनी की, ये अप एंड डाउन इसमें चलता रहेगा। अब गोली से और ज्यादा अप एंड डाउन हो जाता है, अचानक वाला हो जाता है। ये नेचुरल तरीके से हो रहा था, ये अब प्राकृतिक तरीके से हमने कर दिया, तो वो बड़े उस चक्कर में आदमी मारा जाता है।
हाँ अब देखेंगे इसमें शिथिलता। शरीर में शिथिलता है, डलनेस आ रही है एकदम, कुछ काम करने की इच्छा नहीं है, राइट। लेकिन बातचीत तो करता पट्टा बंदा, बिस्तर में पड़ा वड़ा बातें कराएगा खूब, जम के बतियाएगा, लेकिन खड़ा होके काम नहीं करेगा। समझ जाओ वात कम हो गया है। क्या हुआ? शरीर में वात की कमी हो गई। बंदा जो है पड़ा तो है बेड पर, पर काम नहीं करेगा कुछ भी, अपना पानी का गिलास भी उठाने की इच्छा नहीं करेगी उसकी, यानी शिथिलता हो गई, यानी वात की थोड़ी कमी हो गई। और क्या है? अल्प भाषण। अल्प भाषण का मतलब ये लक्षण भी कभी-कभी देखने को मिलेगा कि वो बोलना भी कम पसंद करता है। कभी-कभी कुछ लोग होते हैं ना एकदम कमरे में, अरे सब बाहर निकल जाओ मेरे कमरे से। कुछ लोग ऐसे होते हैं, मेरे से बोलो मत, मेरा सिर दुख रहा है, मेरे को यहाँ हो रहा है, ये तकलीफ नहीं, कुछ हो रहा है तो अकेला बैठने का मन करता है। अकेला जो बैठने का मन करता, अल्प भाषण का मन करता, बातचीत करने का मन नहीं करता, ये भी उसी का लक्षण है। और क्या है? अब वात की, तो अभी मैंने आपको बताया था कि वात क्या होगा, घट रहा है तो कब बढ़ रहा है, तराजू है ना तराजू, तो वात कम हो गया तो तराजू किसका बढ़ गया, कब कब बढ़ गया, यानी कब बढ़ गया। तो कब बढ़ने के लक्षण यहाँ जितने भी है वो सब दिखेंगे, है ना, क्योंकि ये ऐसे है ना, ये तराजू है। तो वात के घटने से क्या क्या बीमारी आएगी, ऐसे कब बढ़ने के लक्षण में नींद, अल्प भाषण होना, बातचीत नहीं करता आदमी किसी से, है ना, उत्साह खत्म हो जाता है, एक कोने में बैठे रहने का मन करता है, सिर में भारीपन महसूस करेगा, शरीर में भारीपन महसूस करेगा, मन नहीं करता है, मतलब कुछ भी काम करने का मन नहीं करेगा, एक तरफ पड़ा रहेगा कोने में, यानी उसका कफ बढ़ गया है। जैसे जुकाम होता है किसी का, आप उससे बात करो, कहेगा यार अभी बात मत करो, मेरा दिमाग सिर भारी हो रहा है, राइट। तो ये क्या है, जुकाम भी क्या है, वात बढ़ी, ये कब बढ़ गया है उसमें, तो कब बढ़ गया यानी वात कम हो गया, यानी वात को आप बढ़ाने का काम कर दो, ये जुकाम अपने आप भाग जाएगा। जुकाम भगाना है तो आपको वात वाली चीजों का इस्तेमाल शुरू कर दो, ये भग जाएगा। तो जुकाम में वात बढ़ाने वाला कौन सा रस है, छह रस है, उसमें कौन सा रस है, कड़वा, कसेला, तीखा, ये जो तीन रस है, वो क्या करते हैं? वात को बढ़ाते हैं। ये वात को बढ़ाने वाले मीठा, खट्टा और ये जो नमकीन रस, मीठा, खट्टा जो है, इनको रोक दो, बाकी के नीचे के चार रस चला दो, ये अपने आप वात बढ़ जाएगा। तो ये कफ अपने आप बैलेंस में आ जाएगा। कफ ऐसे था ना, अभी इसमें वात वाला बढ़ा दो, कड़वा, कसेला, ये सब बढ़ाओ, ये ऐसे हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा बराबर। ये इस तरह से आप अपनी सेटिंग खुद ही कर सकते हो।
हाँ सर एक बार दोबारा बताना। कड़वा कसैला तीखा बात ਵੱਧ ਜਾਏਗੀ है ना जी ਲੈਣ ਨਾਲ।
हाँ जी, वात बढ़ाना हो तो क्या करोगे, कड़वा खा लो।
ਤੇ हाँ जी।
इसलिए तो खाने के बाद में कड़वा खाओ। जुकाम हो रहा अच्छा ठीक है, कड़वा खा लो खाने के बाद।
हाँ जी, वो तीन और बताए थे आपने।
है जी,
वात अ, कफ बढ़ाने वाले कौन से थे?
कफ बढ़ाने वाले तो ये मीठा रस कफ बढ़ा देता है।
अ, कफ और वात और पित्त, एक तीन और बताए थे ना आपने अभी?
हाँ, छह रसों के बारे में आपको पहले सिखाया था ना, छह रस, षड रस,
बताया है। हाँ जी, हाँ जी।
तो उसके नोट्स में लिखा होगा।
आप
आप आप बेकार मेहनत कर रहे हो, उसमें लिखा होगा, आपने नोट्स बनाए होंगे तो उसमें होगा ये,
चलो ठीक है।
है ना।
हाँ।
चाहो तो भले लिख लो, मैंने मेरी तरफ से बता दिया, रिकॉर्डिंग तो है ही आपके पास।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, ठीक है जी।
तो इस तरह से हमें इसका बैलेंस कर सकते हैं। तो आज मैंने खाली ये चेक करने के लिए किया था, ये नहीं आएगा तो आगे अपन बढ़ने से कोई फायदा ही नहीं। ये ऋतुचर्या, ऋतु तो बाद में बताऊंगा ना, जब ये पता पड़ेगा कि वात बढ़ गया घट गया। तो अब ये जो, अब ये जो ऋतु आएंगी तो उसमें हम चर्चा करेंगे कि ये, ये इसमें वात का संचय होता है, रात वात का फिर प्रकोप होगा। पहले ये तो पता पड़े वात होता क्या है, फिर उसका पता पड़ेगा संचय कैसे होता है, है ना, फिर उसका प्रकोप कैसा होता है, फिर प्रशमन कैसे होता है। ये तो तब बताएंगे जब ये पता पड़े ये खुद क्या है, वात क्या चीज है। तो आज हमने ये देखने का पहले से प्रयास किया, एक बार रिनोवेशन हो जाए कि वात क्या है।
सर अगर जुकाम है फिर क्या खाएं? जुकाम है, कफ बढ़ गई।
जुकाम है तो मीठा खाना बंद कर दो, अपने आप जुकाम भाग जाएगा। नमकीन खा लो, नमक के पानी के गरारे कर लो, कड़वा खा लो,
हम्म। हम्म।
कल को मैं ना शिफ्ट
कड़वा तेल डाल लो। कड़वा तेल कौन सा होता है? सरसों का, नाक में यहाँ से डालो, और क्या, कड़वी चीज कुछ भी डाल लो, गिलोय का रस डाल लो, और क्या, नीम का रस डाल लो, कुछ नहीं मिले तो <laughs> और क्या करोगे, कड़वा कुछ भी डाल दो, सब ठीक हो जाएगा।
सरसों का नाक में डाल लो। अच्छा।
नाचू कैसे आँगन टेढ़ा वो तो करना ही नहीं,
ओके।
है ना। उसमें थोड़ा सा नमक मिला के फिर डाल लो,
हम्म।
है ना। ये योगा वाले करते हैं कि नहीं, नेति कराते हैं।
हाँ जी।
नेति जुकाम हो जाए तो मांस बढ़ गया है शरीर में तो क्या करो, नमक के पानी में, गिलोय के पानी में, गिलोय से सस्ता और क्या मिलेगा, नहीं तो नीम के पत्तों का पानी ले आओ, उससे नेति करना शुरू कर दो,
हम्म। ओके।
जुकाम भग जाएगा। और क्या चाहिए, वेरी सिंपल।
ठीक।
नहीं
राइट।
और क्या। अब इसमें कौन सी लाखों की संपत्ति खर्च हो रही है। हाँ वहाँ जाएँगे तो दवा खाने में तो बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट मिलेगी दवाई की, इससे सस्ती तो दवाइयाँ नहीं आएगी, बड़ी महँगी आएँगी।
ठीक है।
तो इसलिए हमको पक्का हो जाना, इकट्ठा हो जाना, बस ये समझ लो। आयुर्वेद को इकट्ठा करना अपने को। ठीक है जी। तो आज हमने वात के बारे में ही हम कर पाए हैं, कल हम पित्त के बारे में देखेंगे, क्योंकि यहाँ तो आगे आगे पार्ट पीछे सपाट हो गया है। या फिर कल आप जल्दी से थोड़ा सा तैयारी वैयारी करके आना, वात पित्त कफ के बारे में अच्छे से जान के, तो इतना समय नहीं लगेगा, फिर फटाक से हो जाएगा।
हम्म, ठीक है जी। ओके।
नहीं
ठीक है।
हाँ, तो कल से थोड़ा सा चेक करके आओ, नहीं तो गड़बड़ हो।
कल होएगी या परसों?
कल मतलब अपना कल तो परसों ही आता है ना।
Okay okay.
ये एक नया नंबर आया हुआ है, पता नहीं कौन सा है, क्रॉस क्रॉस का चिन्ह लगा पड़ा है। हाँ ये तो खाली सपोर्ट के लिए लगा हुआ। ठीक है साहब, तो आज का पित्त और वात के बारे में हमने जानने का प्रयास किया, उसमें खाली हम वात को समझ पाए हैं
ठीक है जी।
और दोषों के बारे में समझ पाए हैं, और समय हमारा हो चला है।
ओके।
तो सभी को प्रणाम, नमस्कार।
आपको भी।
नमस्कार दादा।